नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
भारत का पड़ोसी देश नेपाल एक बार फिर भूकंप की चपेट में है। शुक्रवार देर रात आए 6.4 तीव्रता वाले इस भूकंप के कारण कई इमारतें ढह गई और तबाही का आलम यह है कि एक सौ उनतीस लोगों की मौत हो चुकी है। अभी भी मौतों के आंकड़े बढ़ सकते हैं। मलबे में दबने के कारण कई लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि भूकंप के कारण ज्यादातर लोगों की मौत रुकुम पश्चिम जाजरकोट में हुई है। मृतकों की जानकारी रुकुम पश्चिम के डीएसपी नामराज भट्टराई और जाजरकोट के डीएसपी संतोष रोक्का ने दी है। नेपाल में आए भूकंप में मरने वालों की संख्या एक सौ उनतीस तक पहुंच गई है। प्रधानमंत्री के निजी सचिवालय के मुताबिक जाजरकोट भूकंप में बानवे लोगों की मौत हो गई है और पचपन लोग घायल हो गए हैं। वहीं रुकुम वेस्ट में छत्तीस लोगों की मौत हो गई और पिचासी लोग घायल हो गए हैं। नेपाल में तबाही मचाने वाले भूकंप की तीव्रता का अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है, उसका असर दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में देखा गया। बिहार के पटना और मध्य प्रदेश के भोपाल तक भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। दिल्ली एनसीआर में लोग अपने घरों से बाहर निकल आए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।